uttarakhand के kashipur में ऑनर किलिंग का मामला सामने आया है। यहां अली खां मोहल्ला निवासी एक व्यक्ति ने अपनी ही बेटी और उसके प्रेमी को गोली मारकर हत्या कर दी और खुद फरार हो गया। स्थानीय लोगों की सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। फिलहाल इलाके में हड़कंप की स्थिति है।
2 महीने अच्छे खासे रह रहे थे। इनके बाप ने इन्हें बुला दिया बाहर से कि हमारी लड़की को यहाँ पे बुला लो, दोनों जन आप कुछ नहीं कहेंगे हम इन्हें। और इनके सुनने में आ रहे थे कि मारने को कह रहे थे जान से पहले से ही। अब इन्हें रहते हुए हो गए थे, अच्छे खासे रह रहे थे, दो महीने हो गए थे। अब ये जसपुर से आज आए, कल आए थे रहने के लिए, तो घर को जा रहे थे, तो इनके दोनों बाप बेटों ने, मुजम्मिल था और मोहसिन था, इन दोनों ने गोली मार दी।
और वो ऐसा कि बहन की तबीयत कैसी है, लुआई को इन्होंने गाड़ी में बिठा के 3 दिन पहले पहुंचा दिया बाहर दामाद के घर। उसके बाद में आज ये दोनों दाएं बाएं थे, एक इधर बैठा हुआ था, एक इधर बैठा हुआ था। ये कहानी इन्होंने हमारे साथ करी। हमें नहीं पता था इस बात का कि ये हमें मिल के दगा देंगे, लड़के को बुलाएंगे और ये ऐसा करेंगे हमारे साथ। 3 महीने 2 महीने 3 तारीख को इन्हें घर से जाए हुए हो गए। और निकाह करा कहीं में मेरे पास रसीद है, ऐसी बात नहीं है, रसीद है मेरे पास।
कितने लोग थे?
गोली मारने में ये 2 लोग थे, हाँ, और पिलान था इनका बहुत सारे लोगों का, एक इधर रहता है, इधर रहता है, सब इनके साले वाले सब यहीं पे रहते हैं। और इन्होंने मुझसे खुद कहा कि हमने कुछ करा नहीं है, हमसे क्या बहुत लोगों ने जोर वोट डाला हमसे कि ऐसा करो वैसा करो, बाकी हमने कुछ करा नहीं। हमने ये सोचा कि चलो कोई बात नहीं है, अगर ये जब करते तो कर लेते, हम तो अपने सीधे मन में मारे।
बता दें, kashipur के अली खान मोहल्ले में उस वक्त हड़कंप मच गया जब अपनी ही बेटी के प्यार के दुश्मन पिता ने अपनी बेटी और उसके प्रेमी को गोलियों से भून डाला। बताया जा रहा है दोनों प्रेमी जोड़े 3 महीने पहले घर से फरार हो गए थे। बाद में परिवार द्वारा दोनों को बहला फुसलाकर वापस बुलाया गया। जब दोनों शादी करके घर लौटे तो पिता ने इस प्रेमी जोड़े को मौत के घाट उतार दिया। इस घटना को अंजाम देने के बाद से आरोपी पिता फरार हो गया है। राजेश भट्ट जाएगी इसकी बाइट, अपर पुलिस अधीक्षक। आपको बता दें, इस मामले में पुलिस का कहना है कि ऑनर किलिंग का ये मामला हो सकता है, जांच की जा रही है, इसके बाद ही स्थिति स्पष्ट होगी। फिलहाल शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। kashipur से विशाल गर्ग की रिपोर्ट।